नमस्का दोस्तों, इन मीडिया वेब अब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं कि कोन विक्ति न्यूस पोर्टल चला सकते हैं क्या उसके रिए कोई नियम, कानून या बंदिश है और सबसे महत्वपूर्ण ने ये विशे पे आज हम चर्चा करने वाले हैं और मैं आपको आज इस वीडियो में ये टॉपिक क्लियर करने वाला हूँ कि अगर आप न्यूस पोर्टल चलाते हैं या चला रहे हैं या बनवाने का विचार कर रहे हैं या उसे चलाने का विचार कर रहे हैं तो आप क्या कहलाएंगे? क्या आप पत्रकार कहलाएंगे या नहीं कहलाएंगे? तो दोस्तों चलिए इसी टॉपिक पर वीडियो होने वाला है मैं खोशिश करूँ हूँ आपको अच्छे से जानकारी विवस्तित दे पाऊ ताकि ये डॉट्स आपके मन से क्लियर हो पाएं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों अगर आप हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि न्यूस पोर्टल, मीडिया और वेब टेकनोलोजी से रेलेटर जानकारी हमारे चैनल पर मिलती रहती है दोस्तों आज हम इस टॉपिक पर बात कर रहे हैं किसी भी शेत्रों में काम करने वाला व्यक्ति अपनी रूची के अनुसार अगर वो चाहता है कि मुझे न्यूस पोर्टल बनवा कर काम करना है पत्रकाइता के शेत्र में तो वो व्यक्ति काम कर सकता है इसमें उम्र की भी कोई सीमा नहीं है अगर आप 10th पास है 12th पास है तो भी आप न्यूस पोर्टल चला सकते हैं बशर्ते आपको इदनी जानकारी होना चाहिए कि लेखन का ग्यान होना चाहिए पत्रकाइता के कुछ रूरूल्स और रेगलेशन्स की नौलेज होना चाहिए और ओनलान प्रेटफॉर्म अगर आ आपको बता ही दिजागी है यहां पर दोस्तों आपको मैं यह भी बताना चाहूँगा कि न्यूस पोर्टल को जैसे मैं बता चुका हूं कि कोई इस तरह की बंधिश नहीं है तो कोई भी वेक्ति न्यूस पोर्टल संचालित कर सकता है यहां बात आ जाती है कि इसके लिए क या कानूनी नियमों की आवश्टता है तो दोस्तों मैं अपने चेनल के उपर बड़ा ही व्यवस्तित और डेटेल रूप में आपको जानकारी दे चुका हूं वीडियो के मार्जम से आप डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल पर इस वीडियो में आपको ये बता देता हूं कि पोर्टल के लिए कोई बड़े या कोई ऐसे विशेश नियम नहीं है आप किस टाइप में न्यूस पोर्टल को रन करना चाहते हैं उस पर चीज़े डिपेंड करती है जो कि मैं अपने कई वीडियो में बता चुका हूं आप दिसक्रिप्शन में लिक मिल जाएगी और फिर हमारे चैनल के उपर सर्च कर सकते हैं अब बात यह आजाती है कि अगर आप न्यूज पोर्टल संचालन कर रहे है या फिर आप न्यूज पोर्टल संचालन करने का विचार कर रहे है या बनवाएंगे तो आप क्या या फिर आप सिर्फ एक न्यूज पोर्टल या कोई एक न्यूज वेबसाइट संचालक कहलाने वाले हैं पत्रकारों की श्रेणी में नहीं आएंगे तो तो इसका जवाब है हाँ पत्रकार कहलाएंगे पर आप चुकी अगर आप किसी रिजिस्टर्ड संस्था के पंजिकरत हैं रहे चुके हैं तो आपको कोई समस्या नहीं आने वाली पर अगर अगर आपको ये सवाल कोई करता है कि आप अपना self news portal चला रहे हैं तो आपकी post क्या है आप क्या है तो आप है दोस्तो freelance journalist freelance journalist मतलब स्वायत पत्रकार आप स्वायत पत्रकार कहलाते हैं आप किसी के अंडर पे रहकर काम नहीं कर रहे हैं, किसी के आपके उपर कोई मालिक नहीं है, आप खुद अपने पोर्टल के मालिक हैं और आप खुद अपने काम के मालिक हैं, आप स्वतंत पत्रकार कहलाते हैं, स्वायत पत्रकाईता कर रहे हैं, तो आप कहलाते हैं freelance journalist, तो जी हां दोस् यह चीज़ भी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है कि आप न्यूज पोर्टल चलाने के लिए आपके कोई बात जिता नहीं है आप न्यूज पोर्टल बनवा कर चलवा सकते हैं यहाँ पर एक सवाल आ जाता है कि न्यूज पोर्टल अगर आप बनवाना चाहते हैं तो आप कहां से बनवा सकते हैं दोस्तों पिछले साथ और शो से इमीडिया वेब इडेप न्यूस पोर्टल और वेब डिजाइनिंग के शेत्र में अपनी अच्छी सेवाएं लोगों तक पहुचा रहा हैं जिसमें कस्टमर्स के काफी अच्छे रिजर्ट है प्लस न्यूस पोर्टल हम अभी तक रेडी कर चुके हैं तो दोस्तों अगर आप न्यूस पोर्टल बनवाना चाहते हैं तो इमीडिया वेब ड़ेप से कॉंटिक कर सकते हैं हमारा कॉल्टेक नमबर है 79999-06109 आप हमें कॉल भी कर सकते हैं वाट्सप भी कर सकते हैं आपको बेहतरी न्यूस पोर्टल टेक्निकल सपोर्ट के साथ में सर्व सुविधा यूपत बना कर दिया जाएगा आपको यह टॉपिक समझ में आया होगा पसंद आया होगा मिलते अकला वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार कर दो कर दो दो